परिचाए, क्या कोई मुझे बता सकता है कि गणितिय आगमन क्या है? सहर, यह तथियों को सिद्ध करने का एक विशेश तरीका है. सही कहा, लेकिन किस प्रकार के तथि? गणितिय आगमन के प्रयोग द्वारा हम प्राकृत संख्याओं वाले कतनों को सिद्ध कर सकते हैं. बिल्कुल ठीक, क्या आप जानते हैं कि गणितिय आगमन गणित में बहुत महतपून टूल है? तो ठीक है, आज हम गणितिय आगमन के बारे में सीखेंगे. आईए देखें. उत्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. प्राकृत संख्याओं वाले कतनों को सिद्ध करना. प्राकृत संख्याओं वाली असमी का ग्याक करना. प्रेर्णा गणितिय आगमन एक विशेश विथी है, जिसका प्रयोग प्राकृत संख्याओं के लिए कतनों को सिद्ध करने के लिए किया जाता है. आईए इसे अच्छी तरह से समझें. एक फीचरिंग क्लिप में हम पहले डोमिनो को धक्का देते हैं, तो अगला सोधा ही गिर जाता है. और हम देखते हैं कि सभी डोमिनो गिर जाते हैं. ये आगमन दर्शाता है. एक आगमनिक समुच्चे एक समुच्चे कैपिटल एक्स है, जिसमें ये गुण है कि प्रतेक एक्स अव्यव है कैपिटल एक्स का, एक्स का उत्तरवर्ती एक्स डैश भी कैपिटल एक्स का एक आगमनिक समुच्च का एक प्रमकुधारण प्राकृत संख्याओं का समुच्च है. प्राकृत संख्याओं के समुच्च को capital N से निरूपित करते हैं. गणितिये आगमन का सिध्धान्थ यदि P N एक कथन है जहां N अव्यव है capital N का. इस प्रकार की मूल दिखाएं की प्रथम कथन सत्य है. अर्थात N बराबर एक के लिए P1 सत्य है. आगमन चरण यदि N बराबर के के लिए कथन सत्य है, तो कथन N बराबर के प्लस एक के लिए भी सत्य है. अर्थात P K की सत्यता, P K प्लस एक की सत्यता को इंकित करती है, जहां K धन पूरांख है. तब गनितिये आगमन के सिध्धान्थ के द्वारा कथन P N सत्य है, जहां सभी N के अव्यब हैं. गनितिये आगमन के सिध्धान्थ को लागू करने के कारिकारी नियम, चरण एक, दिखाएं कि दिया गया कथन N बराबर एक के लिए सत्य है, चरण दो, कल्पना करें कि N बराबर के के लिए कथन सत्य है, चरण तीन, चरण दो में बनाए गई अभी धारणा का प्रेयोग करते हुए, दिखाएं कि N बराबर के प्लस एक के लिए कथन सत्य है, चरण चर, ये गणितिये आगमन के सिध्धान्थ को पूरा करता है, निशकर्ष निकालें, कि दिया गया कथन ऐसे सभी N के लिए सत्य है, जो कैपिटल N के अव्यव हों, महत पूर्ण निशकर्ष निमने लिखे थे, अव्यव हों, उदारण गणितिये आगमन के सिध्धान्थ का प्रेयोग करते हुए, सिध्ध करें की N की घाथ 5 बटे 5 प्लस N की घाथ 3 बटे 3 प्लस 7 N बटे 15 एक प्राकृत संख्या है, जहां सभी N के अव्यव हैं, हल, माल लें, अव्यव हैं, इसे एक नाम दें, प्लस 10 गुणा के की घाथ 3 प्लस 10 गुणा के की घाथ 2 प्लस 5 के प्लस 1 बटे 5 प्लस के की घाथ 3 प्लस 3 के प्लस 1 बटे 3 प्लस 7 के प्लस 7 बटे 15, पराबर k की घाद 5 बटे 5 प्लस k की घाद 3 बटे 3 प्लस 7 k बटे 15 प्लस की की घाद 4 प्लस 2 गुणा k की घाद 3 प्लस 3 गुणा k की की घा 2 प्लस 2 k प्लस 1 अवयव है कैपिटल N का उप्रोक्त समिकरन का पहला भाग N में है, दूसरा भाग N में है क्यूंकि K N का अव्यव है, अता N बराबर K प्लस एक के लिए निशकर्ष सकते है चरण चार, गणितिय आगवन के सिध्धान्त के द्वारा N की घात 5 बटे 5 प्लस N की घात 3 बटे 3 प्लस 7 N बटे 15 अव्यव है कैपिटल N का, सभी N अव्यव है कैपिटल N के यदि N केपिटल N का व्यव हो, तो सिध्ध करें कि 10 की घात N प्लस 3 गुणा 4 की घात N प्लस 2 प्लस 5 नौ से विभाच है हल, माल लें F of N पराबर 10 की घात N प्लस 3 गुणा 4 की घात N प्लस 2 प्लस 5 नौ से विभाच है कैपिटल N का, चरण एक माल लें N पराबर एक, F of 1 पराबर 10 की घात 1 प्लस 3 गुणा 4 की घात 1 प्लस 2 प्लस 5 पराबर 10 प्लस 192 प्लस 5 पराबर 207 पराबर 9 गुणा 20 अता F of 1 प्लस 9 से विभाच है ये निशकर्ष N पराबर 1 के लिए सत्य है चरण दो, माल लें निशकर्ष N पराबर के के लिए सत्य होगा अता F of K बराबर 10 की घात K प्लस 3 गुणा 4 की घात K प्लस 2 प्लस 5 प्लस 9 से विभाच है माल लें 10 की घात K प्लस 3 गुणा 4 की घात K प्लस 2 प्लस 5 पराबर 9 M इसे एक नाम दें चरण 3 माल लें N पराबर के प्लस 1 अता F of K प्लस 1 पराबर 10 की घात K प्लस 1 प्लस 3 गुणा 4 की घात K प्लस 1 प्लस 2 प्लस 5 बराबर 10 कुणा 10 गुणा K प्लस 3 गुणा 4 की घात K प्लस 3 प्लस 5 बराबर 10 कुणा 9 M मैनस 3 गुणा 4 की घात K प्लस 2 मैनस 5 प्लस 3 गुणा 4 की घात K प्लस 3 प्लस 5 बराबर 90M-30 गुण 4 की खाद के गुण 16-50 प्लस 3 गुण 4 की खाद के गुण 64 प्लस 5 बराबर 90M-4 की खाद के गुण 480-192-45 बराबर 9 गुण 10M-32 गुण 4 की खाद के माइनस 5 अता F of K प्लस 1 नौ विभाचे है अर्थाद निशकर्ष N बराबर K प्लस 1 के लिए सत्य है चरण 4 गणितिये आगवन के सिध्धानत द्वारा 10 की खाद N प्लस 3 गुण 4 की खाद N प्लस 2 प्लस 5 नौ से विभाचे है जहां N अवियव है कैपिटल N का सभी प्राकृत संख्याओं N के लिए सिध्ध करें की 3 की खाद N अधिक है 2 की खाद N से हल माले F of N बराबर 3 की खाद N अधिक है 2 की खाद N से N अवियव है कैपिटल N का चरण 1 माले N बराबर 1 F of 1 इस प्रकार की 3 की खाद 1 अधिक है 2 की खाद 1 से बराबर 3 अधिक है 2 से अथा F of 1 सत्य है चरण 2 माले N निशकर्ष N बराबर K के लिए सत्य है अथा F of K इस प्रकार की 3 की खाद K अधिक है 2 की खाद K से चरण 3 माले N बराबर K प्लस 1 अथा F of K प्लस 1 इस प्रकार की 3 की खाद K अधिक है 2 की खाद K प्लस 1 से F of K प्लस 1 का प्लस 1 बराबर 3 की खाद K अधिक है 2 की खाद K गुणा 2 से अथाथ 2 की खाद K प्लस 1 बराबर F of K प्लस 1 का दाया पक्ष अथा निशकर्ष N बराबर K प्लस 1 के लिए सत्य है चरण चार, गणितिये आगवन के सिध्धान्त के द्वारा, तीन की घात N अधिक है, दो की घात N से, जहां N अवियव है, कैपिटल N का क्या आप जानते हैं, आगवन शब्द का प्रयोग अंग्रेश गणितक के जौन वॉलिस द्वारा किया गया गणितिये आगवन के सिध्धान्त को फ्रांसीसी गणितक के ब्लेश पासकल ने विक्सित किया सारांश आईए हमने जो को सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं गणितिये आगवन एक विशेश विदी है, जिसका प्रयोग प्राकृत संख्याओं के लिए कत्रों को सिध्ध करने के लिए किया जाता है एक आगवनिक समुच्चे एक समुच्चे कैपिटल एक्स है, जिसमें ये कुण है कि प्रतीक एक्स अवियव है कैपिटल एक्स का एक्स का उत्तरवर्दी एक्स डैश भी कैपिटल एक्स का एक अवियव है आ गमनिक समच्च का एक प्रमंग उधारण प्राकृत संख्याओं का समच्च है। प्राकृत संख्याओं के समच्च को कैपिटल N से निरूपित करते हैं। गनितिय आगमन का सिध्धांत यदि P, N एक कतन है जहां N अव्यव है कैपिटल N का इस प्रकार की मूल दिखाएं की प्रथम कतन सत्य है अर्थात N बराबर 1 के लिए P, 1 सत्य है। आगमन चरण यदि N बराबर K के लिए कतन सत्य है तो कतन N बराबर K प्लस 1 के लिए भी सत्य है। अर्थात P, K की सत्यता P, K प्लस 1 की सत्यता को इंगित करती है जहां K धन पोड़ांख है। तब गनितिय आगमन के सिध्धानत के दौरा कतन P, N सत्य है जहां सभी N के अवियव हैं।